और अब मॉर्निंग गैज आज मैं आपको तीन एक्सरसाइज बता रही हूं जो आपकी थाइस मुसल्स के लिए आपकी कमर के लिए और आपके पेट के लिए और सारी तीनों एक्सरसाइज आप बैट के साथ कर सकते हैं तो आप पहली First exercise जो है आपको पैर को आपको ऐसे करना और इस पैक को यहां पर ठीक है अब यह जो गैप है इसको हम फिर यहां की मसल्स यह वाली मसल्स इसके लिए exercise है simple exercise है क्या करना है वान यह टच करना नीचे ठीक है फिर stand होना है ठीक है start करेंगे यह 1 2 3 4 5 6 गुटने को आगे 7 8 9 10 ओके यहां से हमारी थाइस मसल्स के लिए सेक्वी के बितरब कर लिए हमें इस तरह तरह हएं थिकर दो तरह किसे कर सकता है से पहले आपको मोड़े मोड़े बुग करते हैं तोम Schrived У Algopend기 निंत तक मृब सकते हाँ अब दोनों हाथ उपर लाएंगे और आगे की हो जाए जाने आगे की हो अपने पंजों को पकड़ें माथे को लगाएं घुटने पर यह साइट्स साइट के लिए बहुत अच्छा है थर्ड एक्सरसाइज हाथ को उपर करेंगे और यह स्ट्रेच यह स्ट्रेच अब कोशिश करें अपने आपको नीचे पुष करने की फिर उठे ठीक है यह सेंट्र में आएंगे रिलक्स हो जाएंगे हाँ फोर्थ एक्सरसाइज आपकी यह जो हम उस टासन में करते थे ठीक है कुछ नहीं करना पैर को फोल्ड करना अपने आपको सामने ठी करेंगे और दूसरा हाथ उपर लाते हैं पूरा है यहां पर एक्षेक पार करें यह पीछे की ओर जितना होता है उतना करें अपनी शंता के अनुसार करें जहां भी आपको लगता है में को थोड़ी सी अनीजीन ऐसा है वहां पर थोड़ा रूख जाएं जबरदस्ति नहीं ल हीपейब करना किसी थे हां हम दूसरी लग को करेंगे यह वला वही शेम एकसरसाइ жиз ईपीट करेंगे एक थीच है क्लेंट क्यंब एक हो जाता है तो आप रिपीट करेंगे चार एकसरसाइज गो मैंने तीन नों पहले करी है आप एक और बताते हैं पढ़ने अखवार को लेंगे ठीक है सबसे पहले एक्सराइज क्यों ना कर लें अखवार से ठीक है हाथ को रखा ऊपर किया और यह देखो इतना अच्छा स्टेच आता है कुछ नी करना आपको सिरफ हाथ को पीछे ले जाना है और इतनी वेरियेशन आप इसके साथ कर सकतो ना न्यू के बल खड़े होंगे हुँ ठीक है फिर वापस आएंगे आपकी सारी सुस्ती भाग जाएगी ठीक है ना अखवार पढ़ने का भी मन करेगा और बहुत एक्सराइज होती है न्यूस्पेपर से तो हम कभी और क्लास में करेंगे ठीक है ओके बाई